कोरोना के चलते फ्लाइंग सिख मिलखा सिंग जी नहीं रहें 90 साल की उम्र में उनका देहान थो गया लेकिन मुझे मिलखा सिंग जी का एक इंटर्व याद आता है जब उन्होंने ये कहा था कि मुझे जब भी कभी सरदर्द होता है मैं उसके लिए कोई भी मेडिसिन्स नहीं लेता हूँ मैं सुबह एक लंबी दोड लगाता हूँ और मेरा सरदर्द गायब हो जाता है और यही उनकी सिहत का रास था 90 साल की उम्र में भी लेकिन कोरोना के चलते हमने कोहिनूर को खो दी उनकी जिन्दकी पर एक फिल्म बनी थी भाग मिलखा भाग जिसमें फरान अक्तर ने काम किया था फिल्म सुपर हीड थी सभी को पसंद आई थी आज हम भले फरान अक्तर को पसंद नहीं करते हैं पसंद नहीं करने की बहुत सारी वज़ा भी है क्योंकि उनकी फैमिली को हर चीज में प्रॉब्लम ही नजराती है बे वज़ा राजनीती में घुसे रते हैं जबकि साल 2014 के पहले इनकी फैमिली राजनीती को लेकर कभी भी कोई टिका टिपड़ी नहीं करती थी आज इनको प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है लेकिन बात मिलखा सिंग जी को लेकर है तो फरान अक्तर का नाम तो सामने आना ही है इस फिल्म को देखने के बाद अबिनेता नसरी दिन शाह बहुत जादा नाराद हो गेते बहुत जादा भड़क गेते और पूरी फिल्म को फरजी बता दिया था, बकुआस बता दिया नसुरुदिन का ये कहना था कि इसमें कोई दोराय नहीं है कि फरान अक्तर ने इस फिल्म के लिए कड़ी मेहनद की है लेकिन सिर्फ बाल बढ़ा लेने से और बॉडी बना लेने से अभिने नहीं होता है मिलखा सिंग जी पर भी नशुरुदिन शाह ने सवाल किया फरान को कम से कम मिलखा सिंग जी जैसा दिखना चाहिए था मुझे पता है कि मिलखा सिंग जी उनके अभिने से खुश है क्योंकि ये फिल्म उनके जीवन पर बनी लेकिन क्या मिलखा सिंग जी ने ऐसा सोचा कि जैसा मैं उस वक्त दिखा करता था क्या फरानकतर इस फिल्म में मेरे जैसा दिखता है क्या उनके पास 1960 के ओलंपिक की उनक असुरुदी शाही जानते होंगे बाकि ये फिल्म मिलखा सिंग वाली सभी को पसंद आई थी